हेलो दोस्तो स्वागत है आप सबका हमारे चैनल MB World Fact पर दोस्तो प्रधान मंत्री मोदी का जन 17 सिप्टेंबर 1950 को गुजरात के वडन गर में हुआ था उनके पिता का नाम दामोदर दास मूल चंद मोदी और उनकी माता का नाम हीरा बेन है मोदी पाँच भाई बेहनों में दूसरे नंबर पर है प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी का जीवन काफी रोचक रहा है प्रधान मंत्री मोदी के पिता दामोदर दास मूल चंद मोदी की वडन गर स्थित रेलवे स्टेशन पर चाय की दुकान थी मोधी के बचपन का नाम नारिया था हर कोई प्यार से उन्हें नारिया कहकर बुलाता था वो वड़न नगर के भगवता चार ये नाराय अडा चार ये स्कूल में पढ़ते थे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी को बचपन में अभिने का काफी शौक रहा है 2013 में मोधी पर लिखी गई किताब The Man of the Moment नरेंद्र मोधी के मुताबिक जब वो 13 से 14 साल के थे तब उन्होंने स्कूल के लिए फंड जुटाने के लिए स्कूल के बाकी बच्चों के साथ एक नाटक ड्रामा में हिस्सा लिया था ये नाटक गुजराती में थी इसका नाम पीलू फूल था जिसे हिंदी में पीले फूल कह सकते हैं स्कूल की पढ़ाई खत्म होते ही परदानमंतरी मोधी सन्यासी बनने के लिए घर से भाग गए थे इसके बाद वो वेश्ट बेंगाल के रामकृष्ण आश्रम सहित देश के कई जगों पर गए हिमाचल में कई दिन तक साधू संतों के साथ रहे तब उन्हें संतों ने कहा कि राश्ट की सेवा बगएर सन्यास धारण किये भी की जा सकती है इसके बाद वो वापस गुजरात पहुँचे और उन्हें ने सन्यास धारण करने का फैसला त्याग दिया नरेंद्र मोधी बच्पन से ही राश्टी स्वैम सेवक संग यानी आरेसेस से जुड़ गए थे 1959 में दिवाली के दिन गुजरात आरेसेस के पहले प्रांत प्रचारक लक्षमन राव इमंदार उर्फ वकील सहब ने नरेंद्र मोधी को बाल स्वैम सेवक की शपद दिलाई थी मोधी संग के कारिक्रमों में प्रबंधन की जिम्मेदारी निभाते थे आरेसेस नेताओं के बस और ट्रेन में रिजर्वेशन का जिम्मा उन्हीं के पास था प्रधान मंतरी मोधी समय के बहुत पाबंध है वो केवल चार घंटे की नीन लेते हैं एक इंटर्विव में उन्होंने बताया था कि वो अपने शरीर को हेल्दी रखने के लिए नियमित तोर पर योग करते हैं इसके अलावा ध्यान भी नियमित करते हैं मोधी को पतंग बाजी का काफी शौक है गुजराद में मुख्य मंतरी रहते हुए वो मकर संक्रामती पर बड़ी पतंग बाजी कॉम्पटिशन्स का आयोजन करवाते थे जो आज भी जारी है इस कारिकरम में उन्होंने एक बार बॉलिवूड एक्टर सल्मान खान को भी इन्वाइट किया था संग में प्रचारक रहने और फिर मुख्य मंतरी बनने के बाद तक नरेंद्र मोधी अपना काम खुद सही करते थे वो खुद सही अपने लिए खाना बनाते थे पर उन्होंने उसका विरोध किया इस दोरान पुलिस से बचने के लिए उन्होंने सरदार का रूप धारन कर लिया था इसके जरिये धाई साल तक वो पुलिस को छकाते रहे नरेंद्र मोधी जब संग में थे तभी से कुर्ते की बाहा को छोटी करवा लेते थे ऐसा इसलिए क्योंकि इससे कुर्ता जाधा गंदा नहीं होता था और आराम दायक भी रहता था आज वही कुर्ता मोधी ब्रैंड बन गया है एक आटियाई में पीम मोधी के उपर होने वाले भोजन के खर्च को लेकर सवाल पूछा गया था इस बारे में केंद्रे सूचना अधिकारी ने विस्तार में जवाब दिया था उन्होंने बताया था कि पीम मोधी अपने खाने का खर्च खुद उठाते हैं यानि कि उनके खाने पर सरकार का कोई खर्च नहीं होता है दोस्तो हमारे पीम मोधी गुजराती खाना बहुत पसंद करते हैं वो अपने कुक बदरी मीडा के हाथ से बना खाना खाते हैं पीम बाजरे की रोटी और खीचडी खाना पसंद करते हैं और प्रधानमंतरी मोधी के बारे में ये भी कहा जाता है कि उन्होंने आज तक कोई छुटी नहीं लिए तो दोस्तो ये थे हमारे PM मोधी की लाइफ की कुछ बाते जिसे अब आप अच्छे से जान चुके हैं तो दोस्तो मुझे उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे इस चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथी साथ बैल नोटिफिकेशन को भी आउन कर ले ताकि हमारी हर लेटेस्ट वीडि हुआ हुआ